CET क्या है? क्या आपको इलेवेंथ में एडमिशन लेने के लिए CET देना कंपलसरी है? आपका इलेवेंथ का एडमिशन नहीं होगा अगर CET नहीं दोगे तो? और आपके जो एडमिशन्स है वो CET के एग्जाम्स के बेसिस पर होंगे या फिर टेंथ के आपके जो रिजल्ट होंगे उनके बेसिस पर होंगे? और CET में सिलेबस क्या होगा, एग्जाम कब होंगे, कितने मार्क्स के होंगे, कितने घंटे होंगे, पैटर्न क्या होगा, ऐसे बहुत सारे डाउट जो है आप सभी के दिमाग में है। आज वो सारा डाउट मैं आपका इस लेक्चर में क्लियर कर दूंगा। तो हेलो एवरीवन, मेरा नाम है vikram singh और आप देख रहे हो आपका अपना यूट्यूब चैनल maths ka keeda। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो इस जैसा कि आप सभी जानते हो, इस साल का टेंथ का बोर्ड एग्जामिनेशन कैंसिल हो गया। इस वजह से स्टेट ने डिसाइड किया कि वो CET एग्जामिनेशन लेंगे इलेवेंथ एडमिशन के लिए। अभी CET एग्जामिनेशन देना कंपलसरी है या नहीं, तो मैं कह दूं कि optional है, पूरा आपके पर है, आपको ये CET देना है या नहीं देना। अब रही बात इलेवेंथ एडमिशन की कि इलेवेंथ में एडमिशन कैसे होंगे, तो मैं ये कह दूं कि जो इलेवेंथ में एडमिशन होंगे, जो स्टूडेंट CET जिन्होंने दिया है उनको प्रायोरिटी लिस्ट में रखा जाएगा, यानी कि उनको प्रायोरिटी दी जाएगी एडमिशन में, उनके एडमिशन्स हो जाएंगे। जिन बच्चों ने CET दिया है उनके एडमिशन्स हो जाएंगे। उसके बाद जो सीट्स रिमेनिंग हुए उसमें वो जो रिमेनिंग जो नॉन जिन्होंने नहीं दिया CET उन स्टूडेंट्स के एडमिशन होंगे। तो ये चीज़ याद रखो, जो आप CET दे रहे हो तो आप कॉलेजेस के प्रायोरिटी लिस्ट में होंगे, आपको पहले देंगे। अगर नहीं दिया है तो रिमेनिंग सीट्स बचेंगी, उसके बाद ही आपको मिलेगा। तो CET का एक ये फ़ायदा है इस बार देने का। अब CET में सिलेबस कैसे होंगे, तो उसके अंदर सिलेबस आपके English, Social Science, Science हो गया, ठीक है, ये जो चार सब्जेक्ट है, मैथ्स हो गया, ठीक है, ये चार सब्जेक्ट सब्जेक्ट के बेसिस पर आपके एग्जाम्स होने वाले हैं। टेंथ के सिलेबस, आपका जो टेंथ का सिलेबस था वही होगा CET एग्जामिनेशन में। हंड्रेड मार्क्स के पेपर होंगे एक सब्जेक्ट, यानी कि English 25, maths 25, Social Science 25 and Science 25। तो ऐसे 25 करके 100 मार्क्स के पेपर होंगे, जिसके लिए आपको दो घंटे मिलेंगे। और ये जो पेपर का पैटर्न होगा वो पेपर का पैटर्न MCQ Patterm में होगा, यानी कि आपको टिक करना है, खाली एमसीक्यू सिलेक्ट करना है। तो गाइस ये CET के एग्जामिनेशन जो है जुलाई के last week या फिर अगस्त के first week तक हो जाएगा। और जिन्होंने बोर्ड एग्जाम के एग्जामिनेशन फीस पे कर दिए थे, हमें एक फीस पे करना पड़ता है बोर्ड एग्जाम्स के लिए, वो अगर जिन्होंने फीस पे कर दी उनको इधर CET के एग्जामिनेशन फीस नहीं पे करने पड़ेंगे, उनको सीधा वो फॉर्म फिलअप करके आपको एग्जाम दे देना है। तो इसके भी एक यही एडवांटेज है कि आप अगर दे देते हो तो फिर आपको प्रायोरिटी में अच्छे कॉलेजेस आपको चाहिए तो वो कॉलेजेस आपको पहले मिल जाएंगे, आपका मेरिट लिस्ट लगेगा CET में भी, तो आपको कॉलेज मिल जाएंगे। और जिन्होंने नहीं दिया है तो हो सकता है कि उनका मन पसंदीदा कॉलेज ना मिले, क्योंकि वो फिल हो जाए अगर उसके सीट, तो आपको फिर दूसरे किसी कॉलेज में जाना पड़ेगा। तो ये एक बेनिफिट है जिन्होंने CET अगर वो इस साल देंगे।
तो गाइस CET के लिए आप टेंथ के सिलेबस को अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिए, एमसीक्यूज को खास करके प्रिपेयर करिए क्योंकि objective type क्वेश्चन ही आने वाले। हमारे पास क्वेश्चन बैंक जो मिला था एग्जाम के पहले उसके एमसीक्यूज पढ़ लीजिए, फिर टेक्स्ट बुक के पीछे काफ़ी एमसीक्यूज होते हैं वो पढ़ लीजिए। और हाँ, ये optional है, ये भी याद रखिएगा, मैंडेटरी नहीं है, लेकिन अगर आप देते हो तो उसके भी कुछ एडवांटेज है जो कि मैंने आपको बता दिया। तो गाइस ये था इस वीडियो में। अगर आपको अभी भी कोई कमेंट है, कोई डाउट है तो ज़रूर कमेंट करके बताइए, तो मैं आपको ज़रूर मैं रिप्लाई करने का ट्राई करूंगा और ज़रूर आपका डाउट्स क्लियर करूंगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ऐसी वीडियो में लाता रहता हूं, तो अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिए इस वीडियो को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए thank you very much for watching the video.